नमस्कार दोस्तों, मैं राज नरवरे आपके अपने YouTube channel R K coaching classes में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज हम लोग कुछ पढ़ने नहीं आए हैं, हम सिर्फ syllabus को देखेंगे। आपके जो group 5 का जो जितना भी syllabus है सभी फील्ड के लिए, चाहे आप staff nurse के लिए तैयारी कर रहे हो, pharmacist के लिए, Lab technician के, किसी भी एग्ज़ाम की अगर आप तैयारी कर रहे हो तो ये syllabus आपके लिए है। ठीक है, इसमें बहुत से बच्चे, मैंने देखा कि बहुत से बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने अभी तक syllabus को नहीं देखा है, बार बार सिर्फ क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि सर क्या पढ़े क्या ना पढ़े, तो इन्हीं के लिए मैं ये लेकर आया हूँ। आप वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। सभी के लिए syllabus है कि आपको जो टेक्निकल पार्ट है आपका, आपकी फील्ड से रिलेटेड कौन कौन से टॉपिक जो है आपको पढ़ने हैं। ठीक है, तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा क्योंकि ये आपका बेस है, इसके बिना आप तैयारी नहीं कर सकते। जो टॉपिक है वही पढ़ के जाइए, एग्जाम में ज़्यादा टाइम नहीं बचा है, एक्स्ट्रा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, तो ये सबसे पहला तो आप पेपर किस टाइप का आएगा, देखिए आपका पेपर जो है सौ नंबर का आएगा, ये तो आई थिंक सबको पता होगा। सौ नंबर का आपका पेपर होगा। इसमें सामान्य जो आपकी जनरल स्टडी का पार्ट है ये 25 नंबर का आपका जो है जनरल स्टडी का पार्ट आएगा। इसके साथ हंड्रेड सेवेंटी फाइव नंबर का जो है सेवेंटी फाइव नंबर के लिए आपको जो है आपके ट्रेड से रिलेटेड जो है वो सेवेंटी फाइव नंबर का आएगा और इस टोटल जो है आपका हंड्रेड नंबर का पेपर होगा, जिसमें हंड्रेड नंबर का पेपर जिसको दो घंटे में आपको सॉल्व करना है। ठीक है, ट्वेंटी फाइव जनरल स्टडी का, सेवेंटी फाइव आपके ट्रेड से रिलेटेड होगा और हंड्रेड नंबर का जो है टोटल हो जाएगा हंड्रेड नंबर का पेपर। ठीक है, syllabus तो हम देखेंगे ही, इसके पहले मैं आपको बता देता हूं कि इनकी तैयारी कहां से करनी है, कैसे आप इन सब्जेक्ट को तैयार कर सकते हैं। तो देखिए, बहुत से बच्चे को डाउट है या फिर मैं पहले भी वीडियो में आपको बता चुका हूं कि जो आपका टेक्निकल का जो पार्ट है वो आपको कहीं और से पढ़ना होगा। कोई और कोचिंग अगर करवा रही है तो आप वहाँ से कीजिए या फिर आप अपनी बुक से इन्हें पढ़ सकते हैं। जो आपके syllabus में, जो आपने ग्रेजुएशन में आपकी जो डिग्री ली है तो आपने इन्हें पढ़ा ही होगा। ठीक है, तो ये वैसे ही टॉपिक है जो आपकी बुक से रिलेटेड है, उन्हें आप अपनी बुक से भी पढ़ सकते हैं क्योंकि बहुत कम कोचिंग है जो इस पार्ट को, आपके टेक्निकल पार्ट को करवा रही है। क्योंकि देखिए नर्सिंग group 5 के अंतर्गत बहुत से एग्जाम है, staff nurse का है, Lab technician A N M का है, लैब अटेंडेंट का है, तो इन सभी छोटे छोटे जो है पार्ट को मिक्स करके कोई भी तैयारी नहीं करवाता है। सब आपको अलग अलग तैयारी मिलेगी। कहीं staff nurse वाला कोई कोचिंग staff nurse की तैयारी कर रहा करवा रहा होगा, कोई Lab technician की करवा रहा होगा, तो आप वहां से उन्हें प्रीफर कर सकते हैं क्योंकि सबकी फील्ड अलग अलग है। ठीक है, और आपकी अगर बात करें तो मैं इसकी इसकी तैयारी नहीं करवा पाऊंगा, मैं आपकी फील्ड से रिलेटेड नहीं हूँ, किसी भी फील्ड से रिलेटेड नहीं हूँ।
ना ही मैं staff nurse से रिलेटेड हूँ, ना ही Lab technician से रिलेटेड हूँ। तो आप मेरे भरोसे या मेरे इस चैनल के भरोसे आप ये इस पर मत रहिए कि 75 नंबर की तैयारी जो है यहाँ से होगी, ठीक है। मैं यहाँ से आपको 25 नंबर की तैयारी करवा सकता हूँ, सामान्य हिंदी की, सामान्य गणित, विज्ञान तो हमारा चल ही रहा है, रीजनिंग हम आपको बताएंगे। तो ये जो चीज़ें हैं 25 नंबर की, ये हम यहाँ पर आपको बता सकते हैं। अगर आप चाहते हो तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि क्या हम इनको कंटिन्यू कर सकते हैं 25 नंबर के। देखिए, आप अगर 75 नंबर के भरोसे होंगे तो 75 नंबर की तैयारी मेरे दोस्त माफ़ी चाहता हूँ कि हम नहीं करवा पाएंगे। देखो, अगर मैं जितना साइंस का मुझे नॉलेज है, मैं आपको सामान्य विज्ञान या सामान्य साइंस का जो थर्ड पार्ट है इसके अंतर्गत जितना भी मुझे साइंस का नॉलेज है मैं आपको यहाँ पर बता दूंगा, ताकि आपके कुछ जो है हेल्प हो जाए, ठीक है। बट कंफर्म ये नहीं कि हम 75 नंबर का जो आपका जो ये पोर्शन रहेगा इसकी तैयारी हम यहाँ पर करवा पाए। तो इसके लिए तो आपको दोस्त कहीं और किसी भी चैनल पर या फिर आप अपने बुक से इन्हें पढ़ सकते हैं। मैं आपको syllabus बताऊंगा कि आप कैसे इन्हें पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो बहुत से बच्चे बार-बार कमेंट कर रहे हैं कि सर staff nurse की तैयारी करवाइए, 75 नंबर की तैयारी करवाइए। तो बच्चों समझने की कोशिश करें, है ना। मैं पहले भी आपको यहाँ पर बता चुका हूँ कि मैं सिर्फ यहाँ पर 75 नंबर के क्वेश्चन जो हैं इसकी करवा, 25 नंबर के क्वेश्चन जो है इनकी करवा सकता हूँ, ठीक है। यहाँ इस चैनल पर देखिए जो नॉन टेक्निकल एग्जाम होते हैं, जैसे कांस्टेबल है, ग्रुप 2 के एग्जाम हैं या फिर एम पी एस आई के एग्जाम है, तो इस टाइप के एग्जाम की तैयारी करवाई जाती है। मैं सिर्फ आपके, इसीलिए मैंने जो एग्ज़ाम के पेपर जो है पहले जनरल स्टडी के ही डाले थे, बट आप लोगों के बार-बार कमेंट आने के कारण फिर मैं, मुझे उन चीज़ों को समझ के और आपको समझाने की आ, कोशिश मैंने की कि, कि आप लोगों की थोड़ी सी हेल्प हो जाए। बट जो टेक्निकल ट्रेड है बेटा बहुत ज़्यादा है, तो मैं उसको समझ के और आपको समझाऊं ये पॉसिबल नहीं हो पाएगा, इसलिए थोड़ा सा आप सहयोग करें, है ना, और अपनी तैयारी को थोड़ा आ, खुद ही करना पड़ेगा आपको, ठीक है। ये जैसे से, syllabus है फिजियोथेरेपिस्ट का है, देखिए मैं ये जो syllabus की लिंक है ये आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, और अगर आप डायरेक्ट भी यहाँ पर देखना चाहें तो आप इनका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और आप इसे syllabus को आप अपने पास रखिए, क्योंकि इसी के अनुसार आपको पढ़ना है। ये टॉपिक आप उठाइए और उन्हें पढ़िए, बुक से पढ़िए, ज़्यादा हो अच्छा होगा, आ, कोचिंग से की बजाय आप बुक से पढ़ने की कोशिश करें, क्योंकि आप इन्हें समझ सकते हैं, आप इन्हें पहले भी पढ़ चुके हैं तो आप इन सब्जेक्ट को जो है समझ सकते हैं, ठीक है। क्या है introduction of physiotherapist, anatomy, physiology, तो आप इनका स्क्रीनशॉट ले लीजिए बेटा, हम इन्हें अब इतना नहीं बता पाएंगे, तो आप सभी का स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आ, देख लीजिए, ठीक है। जैसे ये है, आ, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है, तो ये आपका फिजियोथेरेपिस्ट के लिए syllabus हो जाएगा, आप यहाँ से इन्हें देख सकते हैं। बात करते हैं एएनएम के लिए। एएनएम का syllabus बहुत कम है, ये इतना सा syllabus है। Community health nursing, health promotion, primary health care nursing one, child health nursing, ठीक है, तो हेल्थ सेंटर मैनेजमेंट, ये छोटा सा syllabus है। इतना आपको 75 नंबर के लिए पढ़ना है और 25 नंबर की तैयारी तो हम आपको करवा ही देंगे। बट 25 नंबर की तैयारी भी जब आप करवाएंगे, जब आपका रिस्पॉन्स मिलेगा। अभी तो आप लोगों का बहुत अच्छा सहयोग है, इसके लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद कि आप लोग लाइक कर रहे हैं, कमेंट्स कर रहे हैं, बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का। लेकिन ऐसे ही आगे आप लोग करते रहे तो हम ज़रूर आपको ट्वेंटी फाइव नंबर की तैयारी कर ज़रूर करवाएंगे, ठीक है। और बहुत ही आसान तरीके से आपने देखा होगा, जब हमें प्रीवियस ईयर के जो एग्ज़ाम के पेपर में आपको बताया तो I think आपको अच्छा लगा होगा। तो इसी तरीके से और इससे अच्छे तरीके से हम आपको समझाने की कोशिश करेंगे ताकि ट्वेंटी फाइव नंबर तो आप वहाँ से लेकर ही आ जाओ। आपका जो 75 नंबर का जो है वो थोड़ा सा syllabus वास्ट है, बहुत बड़ा है, तो इसके लिए आपको कोशिश करनी होगी और मेहनत ज़रूर करनी होगी। ये है pharmacist वन, pharmacist टू के लिए syllabus है, तो आप इसका जो है स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। फार्मास्यूटिकल, फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री, क्योंकि बहुत बड़ा syllabus है तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। और इसके साथ syllabus को अपने पास में रख कर ही आपको तैयारी करनी है, इसके बिना आपकी तैयारी जो है नहीं होगी, ठीक है। ले लिया सबने स्क्रीनशॉट ले लिया, ठीक है। बहुत ज़्यादा syllabus है इसका pharmacist के लिए, तो थोड़ा आप कोशिश कीजिएगा। बा इसके बाद है radiography, X radio technician, dark room assistant. देखिए बेटा कितने अलग अलग टाइप की पोस्ट है और सबके लिए अलग अलग syllabus है, तो इतना कोई भी कोचिंग वाला नहीं करवाएगा, कहाँ से करवाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये बात है कि आपको अपना syllabus खुद ही करना होगा, कोचिंग सिर्फ नॉर्मल आपको डायरेक्शन दे सकती है, ठीक है। रेडियोग्राफी, एक्सरे टेक्नीशियन, अगर मैं आपकी फील्ड से रिलेटेड होता तो ज़रूर करवाता, लेकिन मुझे ये सब चीज़ें मैं नहीं समझ पाऊँगा और नहीं समझने के बाद आपको समझाना आ, नहीं हो पाएगा, है ना। क्योंकि समझना और फिर समझाना बहुत बड़ी बात है। पहले से अगर चीज़ें पढ़ी होती तो फिर हम कुछ कोशिश कर सकते थे। आप स्क्रीनशॉट ले ले सकते हैं, मैं इसी के लिए थोड़ा पॉज कर रहा हूँ कि आप स्क्रीनशॉट ले लें और इसे जो है फिर आप बाद में देखते रहें, ठीक है। बात करते हैं ओटी टेक्नीशियन के, अभी किसी बच्चे का कमेंट आया था, तो बेटा ये आपका syllabus रहेगा, introduction of surgery and basic surgical procedure, है ना। तो ये सभी आप स्क्रीनशॉट ले लो और आप देख सकते हैं। फिर 17 पॉइंट हैं आपका ओटी के लिए। अब बात करते हैं पुरुष staff nurse या महिला staff nurse की, जो है इसमें हमने जो अभी हमारी जो साइंस की सीरीज चल रही है उसमें से कुछ क्वेश्चन भी आपके लिए बनेंगे staff nurse वालों के लिए, क्योंकि ये एक दूसरे से रिलेटेड है, ठीक है। तो एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी या न्यूट्रिशन एंड बायोकेमिस्ट्री, ये सब चीज़ें आपको पढ़नी है। माइक्रोबायोलॉजी, तो ये आपने एक तो स्कूल में भी पढ़ा हुआ है, ठीक है। इसमें बहुत सी चीज़ें जैसे ये हम आपको यहाँ पर बता देते हैं, जैसे ये skeletal system, joint, muscle, body, structure of function, body, nervous system, respiratory system, excretory system, reproductive system. तो ये तो क्वेश्चंस हम लोग general science में देख रहे हैं और इसमें से भी कुछ पार्ट अगर हो सके तो मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा, क्योंकि ये जो साइंस का पार्ट है मैं भी थोड़ा पढ़ा हूँ स्कूल में, तो ये जो चीज़ें हैं स्कूल में और बाद में भी इन्हें थोड़ा सा पढ़ा हुआ है, तो अगर मैं समझा पाऊँ तो मैं कोशिश ज़रूर करूँगा, लेकिन बाकी जो टॉपिक है आप लोगों को खुद करने होंगे, ठीक है। इसलिए आप लोग प्लीज़ ये मत सोचिएगा कि सर कुछ नहीं करवा रहे हैं। देखिए मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ सिचुएशन क्या है, इसलिए कि आप लोग इस भरोसे पे ना रहें कि ये चैनल आपको ये सब प्रोवाइड करवाएगा, ये सिर्फ आपको नॉन टेक्निकल ही पार्ट प्रोवाइड करवाएगा, ठीक है। एनाटॉमी, फिजियोलॉजी, ये जो है आपके स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ये सभी आपने नर्सिंग में पढ़े हुए हैं, देखे हुए हैं, बस आपको syllabus का एक टॉपिक उठाना है। कैसे, जैसे आपने टॉपिक ले लिया अभी इम्यूनिटी, टाइप ऑफ इम्यूनिटी, बस इसके बारे में आप पढ़ लीजिए। इम्यूनिटी का आपका टॉपिक जिस भी बुक में मिलेगा आप वहाँ से उठाइए और इसे पढ़ लीजिए। इम्यूनाइजेशन आप उठाइए और वहाँ से पढ़िए। एक एक टॉपिक को आप लीजिए और एक एक टॉपिक को आप पढ़िए, ठीक है। तो इस तरीके से आपकी तैयारी यहाँ पर हो जाएगी। जैसे फिजियोलॉजी आप टॉपिक उठाइए और इसे पढ़िए। कम्युनिटी हेल्थ नर्सिंग, ये आपके लिए एक syllabus होता है आपकी नर्सिंग में, ठीक है। तो इसे आप लीजिए और आप इसे पढ़िए। तो इस तरीके से ही आपको ये 75 नंबर की तैयारी करनी होगी। थोड़ी मेहनत ज़रूर करनी होगी, इतना ज़्यादा आपका जो है वो नहीं जाता है, कट ऑफ नहीं जाता है, लेकिन फिर भी बच्चे अब इस बार पढ़ने लगे हैं तो थोड़ा हाई जाएगा कट ऑफ, इतना ज़्यादा तो नहीं पर फिर भी तो आप कोशिश कीजिए, ठीक है। सबका अलग-अलग syllabus है तो इसलिए हम लोग इतना नहीं करवा पाएंगे। जैसे ईसीजी technician के लिए है, ये आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसके ईसीजी technician वाला, ठीक है, ये आपका syllabus होगा। ऑर्थोपेडिक technician कोर्स, इसके लिए सभी का syllabus मेरे बेटा अलग अलग है। सभी, सभी जो स-, जितनी भी पोस्ट हैं सभी के लिए syllabus अलग अलग हैं और आप खुद ही सोचिए कि इतने syllabus को कैसे पढ़ाया जाएगा, है ना। तो इसके लिए खुद ही आप जिस भी फील्ड से रिलेटेड हैं, ये स्पीच थेरेपिस्ट, आपको खुद को ही जो है तैयारी करनी होगी, ठीक है।
बाकी जो बच्चे हैं सभी जो Lab technician हो या फिर staff nurse के लिए हो, कोई भी जो भी बच्चा है तो वो बार बार ये कमेंट करता है कि सर हमें Lab technician के लिए जो है जनरल स्टडी का करवाइए या फिर फार्मासिस्ट के लिए। तो देखो बेटा, जनरल स्टडी का जो आपका जो टॉपिक है वो सभी के लिए कॉमन है, 25 नंबर का सभी के लिए कॉमन है। तो सभी के एग्जाम में एक जैसे क्वेश्चन आएंगे, एक जैसे मतलब सेम नहीं आएंगे, लेकिन टॉपिक आप लोगों का सेम रहेगा, ठीक है। तो हम उन क्वेश्चनों को समझेंगे, हमें उन्हें रटना नहीं है, उन चीज़ों को समझना है। और अब जब हम समझ जाएंगे तो ये सभी क्वेश्चन हम इजीली कर पाएंगे। ये डेंटल मैकेनिक्स syllabus है, ठीक है। तो ये सभी syllabus मैंने आपको बता दिए। डेंटल हाइजीनिस्ट syllabus आपको यहाँ पर मिल जाएगा, कौन कौन सी फील्ड से रिलेटेड बच्चे यहाँ पर जुड़े हुए हैं, तो ये सभी syllabus आप लोग बेटा इसमें देख सकते हैं, ठीक है। मैं डिस्क्रिप्शन में जो है लिंक दे दूंगा, वहाँ से आप इन्हें देख लीजिएगा। ये आपका syllabus जो है सब अलग-अलग फील्ड से रिलेटेड है, तो आपको वहाँ पर एनेस्थीसिया technician syllabus है ये, ठीक है। सभी के लिए अलग-अलग syllabus दे रखा है। डेंटल technician, अब किस किस syllabus को हम देखें और कौन-कौन से टॉपिक को हम पढ़ें, तो ये देखिए डेंटल syllabus जो है कितना बड़ा वास्ट है, ठीक है। तो ये जो जितना भी पार्ट है आप लोग डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, वहां से इसे डाउनलोड कीजिए। ये पेज नंबर 129, 153 पे आप से आपको यहाँ पर ये जो है syllabus आपको मिल जाएगा, वहाँ से आप बहुत अच्छे से इन्हें पढ़ सकते हैं। आ, बाकी आप लोग ज़रूर सहयोग दीजिएगा, आप लोगों का सहयोग रहा तो हम जनरल स्टडी का पार्ट करवाएंगे। ऐसे ही आप लोगों का साथ मिलता रहा, लाइक मिलते रहे, कमेंट मिलते रहे, सब्सक्रिप्शन बढ़ते रहे, तो फिर हम ज़रूर कर सकते हैं। देखो बेटा, आप लोग इसमें ये ज़रूर सोचते होंगे कि हम लोग यूट्यूब से बहुत पैसा कमा रहे हैं। यूट्यूब से कोई पैसा नहीं मिल रहा है, सिर्फ हम लोग जो है आपकी फील्ड से रिलेटेड नहीं होते हुए भी आपके लिए तैयारी करवा रहे हैं, क्योंकि अच्छा लगता है जब सामने वाला रिस्पॉन्स देता है या किसी को खुशी मिलती है, किसी का हम लोग हेल्प कर पाए, तो ये बहुत अच्छा लगता है। मेरा तो चैनल भी मोनेटाइज नहीं हुआ है, तो इसमें तो एक पैसा भी जो है हमें नहीं मिलता है, ठीक है। फिर भी हम आपको तैयारी करवाएं ताकि खुशी मिलती है जब आप सामने से रिस्पॉन्स करते हो कि सर अच्छा अच्छा लगा आपका वीडियो, अच्छा लगा, हमें समझ आया, तो एक अंदर से खुशी आती है। I think आप लोग इसे समझ सकते हैं। तो इसी के कारण हम लोग जो है इस को करवा रहे हैं। ये हमारे साथ कोई दूसरा नहीं है कि कोई बहुत बड़ी टीम है, मैं अकेला ही हूँ जो इसको करवाता हूँ, क्वेश्चन को लाता हूँ, क्वेश्चन अरेंज करता हूँ, एडिट करता हूँ और रिकॉर्ड करके आप लोगों के लिए अपलोड करता हूँ, ठीक है। तो आप लोग प्लीज़ सहयोग कीजिए। आप लोगों को अगर चाहिए कि जनरल स्टडी हम कंटिन्यू करें तो ये आपके लिए सात जो टॉप छः जो टॉपिक हैं वो जनरल स्टडी के टॉपिक हम आपके लिए ज़रूर करवाएंगे। आप लोगों का सहयोग रहा तो आप लोग इस वाले वीडियो में कमेंट करके ज़रूर बताना कि हम आपके लिए जनरल स्टडी कंटिन्यू करें। तो हम कौन-कौन से टॉपिक उसमें आपको पढ़ाएं, हिंदी, अंग्रेजी, गणित, विज्ञान, कौन-कौन से टॉपिक जो हैं आपको समझाएं वो भी आप लिखिएगा, ठीक है, कि हिंदी पढ़ना है, अंग्रेजी पढ़ना है, गणित पढ़ना है, विज्ञान पढ़ना है या सामान्य ज्ञान या रीजनिंग, कौन से टॉपिक जो हैं आपको पढ़ने हैं। अभी पढ़ाने तो सभी हैं, लेकिन कौन से टॉपिक जो है अर्जेंट में अभी हम स्टार्ट करें वो आप ज़रूर बताइए, ठीक है। जितने ज़्यादा कमेंट्स आएंगे उसके अनुसार हम जो है इसे स्टार्ट कर देंगे और कंटिन्यू classes होगी अभी तो आपकी टेंशन ना लें। मैंने नवंबर के बाद बोला था, फिर भी मैं अभी कोशिश कर रहा हूँ टाइम निकाल के फिर मैं आपको कंटिन्यू classes डेली कोई ना कोई सब्जेक्ट की कंटिन्यू classes हम लेते चलेंगे, ठीक है। तो बस लास्ट में यही कहूँगा कि आपके जो 75 नंबर के जो क्वेश्चन हैं वो आपको खुद ही करने पड़ेंगे। कोई भी कोचिंग जो है इसे बहुत कम तरीके से आपको जो है पढ़ाएगी, क्योंकि syllabus वास्ट है और मुझे नहीं लगता कि कोई भी कोचिंग इसे कवर करेगी, तो आपको खुद ही पढ़ने पड़ेंगे बेटा, है ना। अब बस यही जो जनरल स्टडी है वो आप लोग यहाँ से देख सकते हैं। फिर हम लोग नेक्स्ट वीडियो में आपका जैसा ही कमेंट आता है कि कौन से सब्जेक्ट को पढ़ना है उसके अनुसार हम वीडियो बना के कल से फिर स्टार्ट करेंगे, ठीक है। जल्दी ही हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।